Hello future doctors, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है, आप इक अपने चैनल के उपर एक बार फिर से dress code के अंदर बड़ा बदलाओ देखने को मिल रहा है दोस्तों और dress code से जुड़े आपके जितने भी questions है, उनका सभी का जवाब इस वीडियो में आपको मिल जाएगा NEET 2020 देने वाले experiment इस वीडियो को जरूर देखें, आपके लिए काफी ज़्यादा helpful ये वीडियो रहने वाली है और इस वीडियो को जितना ज़्यादा होस के सेर करें दोस्तों क्योंकि NEET 2020 dress code में जो जो बदला हुए है आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगे तो चली अब ज़्यादा देर ना करते हुए देख लेते हैं NEET 2020 dress code से जुड़े सभी questions तो सबसे पहला question है कि क्या NEET 2020 प्रिक्षा में floral print वाले कपड़े पहन कर जा सकते हैं तो उत्तर है नहीं NEET 2020 dress code के मांदडों के अनस्वार फूलों की कडाई या अन्या डिजाइन वाले कपड़े पहनने से बचना चाहिए next है क्या लड़कियों को NEET प्रिक्षा के अंदर में lagging पहनने की अनुमती है next question है यदि मैं जिन्स पहनता हूँ तो क्या मुझे NEET 2020 प्रिक्षा देने की अनुमती दी जाएगी next है क्या मैं NEET 2020 के दुरान अपने सूट के साथ दुपटा पहन सकती हूँ तो उत्तर है दुबटा पहने पर कोई सपष्ट दिसान देश नहीं दिया गया है हलांकि ऐसे कपडों से बचना ही सबसे अच्छा उपाई है जिनका विवरण इन्फोर्मेशन ब्रोसर में नहीं है इसके बाद नेक्स्ट है क्या NEET 2020 में टैटू की अनुमती है तो उत्तर है नहीं एंटी द्वारा निर्दिष्ट नीट ड्रेस कोड़ 2020 के नुसार टैटू मेडिकल प्रिक्षिया में सक्त वर्जित है नेक्स्ट है क्या हम NEET प्रिक्षिया के अंदर में कैल्गुलेटर का उप्योग कर सकते हैं प्रोस्पेक्ट्स में दिये गए निर्दिष्टो के नुसार कैल्गुलेटर या किसी अन्या इलेक्ट्रोनिक उपकरण को प्रिक्षिया हाल में ले जाने की अनुमती नहीं दी जाएगी इसके बाद next question जो frequently पूछ जाता है वो ये है क्या NEET 2020 प्रिक्षिया काक्स में घड़ी ले जाने की अनुमती है तो अन्स्वर है नहीं उमीदवारों को सला दी जाती है कि वे NEET प्रिक्षिया के दिन घड़ी लेकर नहीं जाएगी नेक्स्ट है क्या प्रिक्षिया के दिन नेल पेंट प्रियोग करने की अनुमती है उत्तर है नेल पेंट से बचना ही सबसे अच्छा तरीका है क्योंकि यहां प्रिक्षिया के अंदर में चेकिंग के समय प्रिशानी पैदा कर सकता है इसके बाद नेक्स्ट क्योस्टन है मैं सिख हूँ और मैं अपने धरम के नुसार पगड़ी पेहनता हूँ क्या मैं नेट प्रिक्षिया के लिए उपस्तित हो सकता हूँ तो इसका अंसर है हाँ जो अमिद्वार किसी विशेश धरम या रिवाज का पलन करते हैं और बुर्का पगड़ी किरपान कड़ा आदी जैसे पर्थागत कपड़े या वस्त्वे पहनते हैं उन्हें सत्यापन वेरिफिकेशन के लिए रिपोर्टिंग समय से एक घंटे पह इसके बाद next question है क्या need 2020 प्रिक्सिया के दिन safety pins ले जाने की अनुमति नहीं है तो उत्टर है नहीं प्रिक्सिया होल के अंदर safety pins की अनुमति नहीं है उमिद्वारों को admit card, wed id proof और passport size photo के अलावा कुछ भी नहीं ले जाना चाहिए और next है क्या मैं need 2020 प्रिक्सिया होल में चस पहन सकता हूँ तो उत्तर है हाँ नियमित रूप से चस्मा पहनने वाले छात्रों को प्रिक्षिया के दिन इसे पहनने की अनुमती दी जाती है लेकिन प्रिक्षिया होल के अंदर फैसनेबल चस्मे या धूप के चस्मे की अनुमती नहीं होगी इसके बाद नेक्स्ट है क्य ये इससे बचना ही बहतर है ऐसा इसलिए है क्योंकि इसे लगाने से बायो मेट्रिक सत्यापन के दुरान समस्या हो सकती है और यदि बायो मेट्रिक सत्यापन विफल हो जाता है मेंदी या हीना के प्रणाव सरूप तो उमीदवार को नी 2020 प्रिक्सया देने की अनुमती नहीं दी जाएगी ये वो क्योस्टन्स है जो नी 2020 के एस्प्रेंट्स फ्रेक्मेंटली पूछते हैं जिनका अन्स्वर आपको अभी अच्छे से मिल गया होगा और क्या क्या सावधानिया आपको जब एक्जाम देने जाओ तो बढ़तनी चाहिए वो भी आपको पता लग गया होगा अब उमीद करता हूँ कि आपका कोई डाउट नहीं बचा हो होगा फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत दिल से धन्यवत थैंक यू